नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका आपके अपने यूट्यूब चैनल पर। तो दोस्तों, ctet शिक्षक भर्ती दो हज़ार इक्कीस बाईस को लेकर आप सबके लिए इस समय की बहुत बड़ी खबर निकल के आ रही है। जी हाँ दोस्तों, ctet का रिजल्ट कब आएगा, ctet की आंसर की जारी करने को लेकर और ऑब्जेक्शन आपको कैसे लगाने हैं, क्योंकि काफ़ी सारी शिफ्ट के क्वेश्चन गलत होते हैं दोस्तों। एक बार मुझे आप सभी जितने भी स्टूडेंट ये वीडियो देख रहे हैं, अगर आपकी पारी में कोई क्वेश्चन गलत आया था तो उस क्वेश्चन को आप मुझे कमेंट करना, क्योंकि ऐसे क्वेश्चन की हम एक लिस्ट बनाएंगे और उसके बाद दोस्तों उन सब की आपको पीडीएफ मैं प्रोवाइड करा दूंगा, ताकि जब आप ऑब्जेक्शन लगाएं तो आपको क्वेश्चन ढूंढने के लिए दोस्तों ज़्यादा है मेहनत नहीं करनी पड़ेगी। तो चलिए दोस्तों वीडियो स्टार्ट करते हैं। जैसा कि आप सबको पता होगा, ctet की परीक्षा इस बार ऑनलाइन हुई है, इसलिए किसी के पास क्वेश्चन पेपर नहीं है। लेकिन दोस्तों सभी जितने भी ctet के अब तक पेपर हुए हैं सोलह दिसंबर से तेरह जनवरी तक, उन सब के क्वेश्चन पेपर की पीडीएफ ऑफिशियली वेबसाइट पर अपलोड की जाएगी दोस्तों, और वो कभी भी क्वेश्चन पेपर है वो अपलोड किए जा सकते हैं सीबीएसई विभाग के द्वारा। और इसके बाद दोस्तों आंसर की की बात कर लेते हैं। तो आपको पता होगा तेरह जनवरी को एग्जाम फिनिश हो चुकी हैं। अब दोस्तों तीन से चार दिन का समय हो चुका है। ऐसे में आंसर की दोस्तों आज शाम को जारी होने की अपडेट आप सबके लिए आ रही है। जी हाँ दोस्तों, आंसर की आज शाम तक आप सबके लिए जारी कर दी जाएगी। इसके बाद आपको ऑब्जेक्शन लगाना होगा। ऑब्जेक्शन लगाने के लिए आपको क्वेश्चन पेपर की जरूरत पड़ेगी, इसीलिए क्वेश्चन पेपर उससे पहले अपलोड हो जाएंगे, वो भी किसी भी समय अपलोड हो सकते हैं। इस बार आपका रिजल्ट दोस्तों जो है O M R sheet scan नहीं होगी, सिर्फ डाटा कलेक्ट करके आपका रिजल्ट जारी किया जाएगा। लेकिन दोस्तों उसमें भी काफ़ी सारे स्टूडेंट की गलतियां हुई थी, उनको सुधारा जाएगा इस और नॉर्मलाइजेशन का भी प्रयोग किया जाएगा। तो चलिए दोस्तों वीडियो स्टार्ट करते हैं। वीडियो को एक बार शेयर कर देना दोस्तों में और चैनल को भी सब्सक्राइब कर लेना। सबसे पहले हम आंसर की के बारे में बात कर लेते हैं। तो आंसर की दोस्तों सामान्य तौर पर तीन से चार दिन के अंदर जारी हो जाती है। ऐसे में दोस्तों कभी भी आपकी आंसर की आ सकती है। और इसके बाद जो ऑफिशियली वेबसाइट है वहाँ से आप अपने रोल नंबर या फिर दोस्तों आपकी जो डिटेल है उनके माध्यम से आप जो है अपना जो आंसर की है दोस्तों वो देख सकते हैं। ये देख सकते हैं दोस्तों, सबसे पहले आपको ऑफिशियली वेबसाइट पर जाना है C T E T N I C dot in. इसके बाद आंसर की की लिंक पर आपको क्लिक करना है। इसके बाद डेट ऑफ बर्थ और रोल नंबर डाल देना है। आपकी आंसर की आपके सामने ओपन हो जाएगी। अब आपको उसमें ऑब्जेक्शन लगाने के लिए दोस्तों एक अलग से लिंक आएगी, तीन दिन का समय मिलेगा। इसके बाद फाइनल आंसर की और रिजल्ट दोस्तों आपके पंद्रह फरवरी तक जारी कर दिए जाएंगे। संभावित कट ऑफ की बात कर लेते हैं। इस बार आपकी कट ऑफ है वो रुकने वाली है, क्योंकि एक से अधिक बारियों में आपका पेपर हुआ है, इसलिए नॉर्मलाइजेशन का प्रयोग किया जाएगा। ये आपकी जो कट ऑफ है दोस्तों जनरल कैटेगरी से लेकर एसटी कैटेगरी की कट ऑफ रहने वाली है। पीएच की बात करूं तो पीएच की कट ऑफ पचहत्तर रहेगी। जी हाँ दोस्तों, पीएच जो काफ़ी सारे स्टूडेंट मुझे कमेंट कर रहे थे, और रिजल्ट आपका पंद्रह फरवरी तक देखने को मिलेगा।
और इसी के हिसाब से दोस्तों नॉर्मलाइजेशन का प्रयोग किया जाएगा। शिफ्ट के हिसाब से आपको नंबर है वो दिए जाएंगे और उसी के हिसाब से आपको पास किया जाएगा। अगर आपका पेपर दोस्तों आसान आया है तो आपको कम से कम नब्बे प्लस स्कोर करना होगा। अगर आपका कठिन शिफ्ट आया है तो कम से कम सत्तर प्लस स्कोर करना होगा। अगर मीडिएटर आया है तो अस्सी स्कोर करना होगा, तभी आपका ctet है वो क्वालिफाइड होगा। और शेड्यूल के हिसाब से आपका रिजल्ट दोस्तों ये देख सकते हैं पंद्रह फरवरी तक आ जाएगा, इससे पहले भी आपका रिजल्ट जारी हो सकता है। तो ये ctet को लेकर आज की बहुत बड़ी अपडेट थी दोस्तों। आंसर की आज शाम को जारी हो सकती है। इस बार दोस्तों आपको ctet में नब्बे से कम पर भी स्टूडेंट पास होते हुए दिखेंगे। जी हाँ दोस्तों, नब्बे से कम पर भी ctet क्वालिफाइड हो जाएगा। तो चलिए दोस्तों आज की वीडियो में इतना ही, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।